गाइस इस वीडियो में मैं आपको फ्रेंड लोन एप्लीकेशन की मदद से यहाँ पर लोन को अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ। गाइस कैसे आपको लोन के लिए अप्लाई करना है, अगर आप लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं गाइस तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना होगा, तभी गाइस जो आप यहाँ पर फ्रेंड लोन एप्लीकेशन में लोन की पूरी प्रोसेस जो है गाइस देख पाओगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और फ्रेंड लोन एप्लीकेशन की मदद से जो है गाइस लोन को लेके देखते हैं। सबसे पहले इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना होगा, तो प्ले स्टोर पर आप इसको ईजिली डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर फ्रेंड लोन लिखकर सर्च करना है और यहाँ पर कुछ इस तरह से एप्लीकेशन है, तो इसको आपको यहाँ पर इंस्टॉल कर लेना है। कुछ इस तरह से एप्लीकेशन है गाइस, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप वहाँ से भी इसको डाउनलोड कर सकते हो। इसको डाउनलोड करने के बाद में गाइस इसके बारे में पहले मैं आपको कुछ डिटेल्स बता देता हूँ, जिसकी अगर इसकी रेटिंग की देखे गाइस तो 4.3 की रेटिंग और 1 मिलियन प्लस इसके डाउनलोड हो चुके हैं। अगर इसमें डाटा सेफ्टी देखे गाइस तो अगर हम डाटा सेफ्टी पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखेगा इसकी डाटा हमारे किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के साथ शेयर करती है, तो ऐसा नहीं है गाइस, ये जो है हमारे किसी भी प्रकार के डाटा को शेयर नहीं करती है। लेकिन गाइस रही बात डाटा कलेक्ट करने की, तो काफ़ी सारा डाटा यहाँ से कलेक्ट करती है। लेकिन अगर मैं इनसे रिक्वेस्ट करें कि आप हमारे डाटा को डिलीट कर दीजिए तो डिलीट कर देंगे, यहाँ पर इन्होंने प्रोवाइड कर रखा है। अभी हम अबाउट this app पर चल के थोड़ी बहुत डिटेल और यहाँ पर देख लेंगे, जिसकी अगर यहाँ पर अबाउट this app पर क्लिक करेंगे तो इसमें इंटरेस्ट ऑफ रेट वगैरह देख लेते हैं। तो क्विक एंड सेफ लोन यहाँ पर मिलता है हमें, क्विक लोन अप्रूवल मिल जाता है, वो भी कम डॉक्यूमेंटेशन में गाइस हमें यहाँ पर लोन मिलता है। और यहाँ पर हायर लोन अमाउंट मिलता है, वो भी लो इंटरेस्ट रेट पे। Loan approved and processed with ten minute, ten minute के अंदर आपका जो लोन अप्रूव्ड हो जाएगा और प्रोसेड हो जाएगा। आप किस किस में लोन को यूज़ कर सकते हैं वो इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है, जिसकी आप बाइक लोन ले सकते हैं, टू व्हीलर लोन भी यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है, cash advance, marriage loan, education loan, salary advance, कुछ इस तरह से। तो ये आप देख लीजिए, 2 लाख से भी ज़्यादा यहाँ पर इसमें हैप्पी यूज़र है, लोन लेकर उन्हें बहुत खुशी हुई गाइस। यहाँ से अगर लोन की बात करें तो ढाई हज़ार से लेकर 1 लाख तक का लोन अमाउंट आप यहाँ से ले सकते हो। टेन्योर 3 मंथ से लेकर 12 मंथ तक बनेगा। Friend loan charges, processing fees will disbursing the loan which है 500 और 2% ऑफ the principal which ever, कुछ इस तरह से। Higher interest rate range from 10% से 29% एनुअली, कुछ इस तरह से इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है। और यहाँ पर इन्होंने प्रोवाइड कर रखा है penalty is charged only on EMI paid after schedule due date. अगर आपकी कुछ भी ड्यू डेट होगी गाइस तो उसमें आपको पेनल्टी वगैरह भी लगेगी, तो ये इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है। अगर एपीआर देखे गाइस और पर्सनल लोन प्रोडक्ट यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है तो उसमें बिटवीन 24% से लेकर 34% तक रहेगा, वो आप यहाँ पर देख लीजिए। एक सैंपल लोन का यहाँ पर जो है गाइस कैलकुलेशन इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है, तो उसको हम देख लेते हैं। 30,000 का लोन अमाउंट अगर आपका रहेगा तो इसमें जो इंटरेस्ट ऑफ रेट एपीआर रहेगा इसमें गाइस तीस पॉइंट बयालीस परसेंट रहेगा पर एनम रहेगा। और जो लोन ड्यूरेशन रहेगी यानी कि टेन्योर वो 3 मंथ तक का रहेगा। और इसमें टोटल पर्सनल लोन इंटरेस्ट जो लगेगा वो लगेगा बाईस सौ पचास रुपये का। और प्रोसेसिंग फीस और जीएसटी करके टोटल यहाँ पर पाँच सौ नब्बे रुपये हो जाएंगे।
और जो गाइस टोटल हमें रिपेमेंट करनी होगी वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको बत्तीस हज़ार करनी होगी, बत्तीस हज़ार दो सौ पचास। और जो आपके बैंक अकाउंट में आएगा वो उनतीस हज़ार चार सौ दस आएगा। तो ये आप देख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है। अभी हम यहाँ से इसमें लोन के लिए अप्लाई करके देखेंगे। अगर कोई इनसे कोई शिकायत है या कॉन्टैक्ट अगर आप इनसे करना चाहते हो तो यहाँ पर मेल भी प्रोवाइड कर रखा है और यहाँ पर मोबाइल नंबर भी प्रोवाइड कर रखा है, तो उन पर आप कहीं कॉल या ईमेल कर पाओगे ईजिली। अभी हम इसमें लोन को अप्लाई करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले ऐप को ओपन करेंगे और इसके बारे में कुछ प्रोसेस जो है गाइस यहाँ से देख लेंगे। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आरबीआई के द्वारा रजिस्टर्ड भी है, यहाँ पर ये आरबीआई अप्रूव्ड एनबीएफसी है, तो इसमें आपको ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। पाँच हज़ार से लेके एक लाख तक का लोन अमाउंट आपको यहाँ पर मिलता है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो दो मिनट में लोन अप्रूवल मिल जाएगा। तो अभी हम क्या करते हैं गाइस, यहाँ पर गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर नीचे। तो इस पर गेट स्टार्टेड पर जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ परमिशंस आपसे ली जाएंगी। इन परमिशंस को आपको अलाउ करना है, टर्म्स को एक्सेप्ट करना है और ओके let's go पर क्लिक करना है। अभी गाइस आपको एक मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करना है। यहाँ पर गाइस आप देख पाओगे इस मोबाइल नंबर पर गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे मोबाइल नंबर एंटर करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको वहाँ पर एंटर करना है। ओटीपी वेरीफाइड सक्सेसफुली हो जाएगा, यहाँ पर आप देख पाओगे। उसके बाद में गाइस आपको यहाँ पर आपके पैन कार्ड के नंबर एंटर करना है। आपको पैन कार्ड का नंबर एंटर करने के बाद में टर्म्स को एक्सेप्ट करना है और वैलिडेट माई पेन पर क्लिक करना है। पेन वैलिडेट सक्सेसफुली हो जाएगा, वहाँ पर आपसे परमिशन ली जाएगी। उसके बाद में आपको यहाँ पर आधार नंबर फिलअप करना है और यहाँ पर वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन दिया हुआ है, तो मैं आधार नंबर फिलअप करता हूँ। आधार और पेन दोनों ही वेरीफाई हो चुका है। अगर आप यहाँ पर देखो गाइस तो सक्सेसफुली हो चुका है। अभी मेरे को अपने जो एड्रेस है गाइस उसका पिन कोड यहाँ पर एंटर करना है, तो पिन कोड मैं यहाँ पर एंटर करता हूँ। पिन कोड भी वेरीफाइड सक्सेसफुली हो चुका है, जो कि आप यहाँ पर देख ही सकते हो। अभी हम आगे की प्रोसेस देखेंगे गाइस। यहाँ पर आपको एक ईमेल एड्रेस फिलअप करने की बोल रहा है, जो यहाँ पर आप चूज भी कर सकते हो, जिसके ईमेल एड्रेस मैं यहाँ से चूज कर लेता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर साइन इन होगा। ईमेल एड्रेस फिलअप हो चुकी है। अभी आपको कितने का लोन अमाउंट चाहिए वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। आपको कितना लोन अमाउंट चाहिए उसको आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। तो मैं गाइस यहाँ पर तीस हज़ार का लोन अमाउंट यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। अभी गाइस ईमेल सब सबमिटेड सक्सेसफुली हो चुका है। अभी हम देखेंगे कि हमें लोन अमाउंट मिलता है या फिर नहीं मिलता है। अभी आपको पर्सनल डिटेल है जो कुछ फिलअप करनी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, जिसकी आपको आपकी डेट ऑफ बर्थ फिलअप करनी है, आपको जेंडर फिलअप करना है, आपकी जो फैमिली मंथली इनकम है वो आपको यहाँ पर एंटर करनी है और उसके बाद में नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। पर्सनल डिटेल्स आप जैसे ही फिलअप कर लोगे थोड़े टाइम लोडिंग लिया जाएगा। अगर यहाँ पर गाइस इसके लिए आप एलिजिबल रहे तो यहाँ पर वो आपको प्रोवाइड कर देंगे, कॉन्ग्रेचुलेशंस वाला मैसेज आएगा। लेकिन फिलहाल अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मेरे को यहाँ पर thank you for your support वाला ऑप्शन मिला है, यानी कि मेरे को लोन अमाउंट नहीं मिला है। यहाँ पर इन्होंने जो गाइस सॉरी बोल दिया है कि हम आपको लोन प्रोवाइड नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप इसके लिए एलिजिबल रहे गाइस, मैं आपको बता दूं कि मेरे क्रेडिट स्कोर जो थोड़े डाउन है, आपके क्रेडिट स्कोर सात सौ या उससे ऊपर के होंगे तो आपको डेफिनेटली लोन मिलेगा। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो currently we will not be able to offer you a personal loan, we are a disappointing us your even through, कुछ इस तरह से यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है। फाइनेंशियल पॉलिसी गाइडलाइंस कुछ इस तरह से इन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है।
मैं इनकी गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करता, कुछ इस तरह से प्रोवाइड कर रखा है। तो गाइस यहाँ पर मेरे को लोन अमाउंट नहीं मिला, लेकिन लगभग लगभग हमने बहुत सारे स्टेप्स यहाँ पर फॉलो कर लिए। अभी कुछ ही स्टेप्स यहाँ पर बची हुई है गाइस, तो अगर आप उनको फॉलो कर लोगे तो आपको डेफिनेटली लोन अमाउंट मिल जाएगा। यहाँ पर आप इजीली लोन अमाउंट ले पाओगे। जो भी लोन अमाउंट आपको मिलेगा उसके साथ में आपको कुछ डिटेल्स और फिलअप करनी हो सकती है, तो वो भी डिटेल्स आप वहाँ पर फिलअप कर लीजिए और आपका जो लोन अमाउंट है वो इजीली आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। तो गाइस आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी अमेजिंग वीडियो आपको मिलती रहे।